दली तो को नयाम爆 नेले तो और उनका हाथ नहीं है स्टेट गवर्मjach का वो कहते हैं के हमारा हाथ नहीं है तो फिर आप पो ये मामला सीडियाई को पूरंट रेफर करना है और जबी सीडियाई को डिलें। यह बस्पा सुप्रीमो मायवती का चन्याई का वो वीडियो है जुसमें तमिलनाडू के बस्पा धक्ष के आमस्ट्रॉंग की हत्या के बाद मायवती उनके पार्थिव शरीर पर पुष्पांजली अर्पित करने पहुंचे वहां उन्होंने के आमस्ट्रॉंग के परिवार से मुलाकात की फिर मंच पर जब माईक हाथ मिलिया तो तमिलनाडू सरकार पर उनका गुसा साफ दिखा जा सकता था मायवती ने अपने प्रदेश देक्ष की हत्या पर तमिलनाडू सरकार को खेरा कानून विवस्था के धागे खोलते हुए उन्होंने कहा कि अगर आपका इस हत्यकान में हाथ नहीं है तो इसकी जाच सीबियाई से कराएं कि अगरण मेंट रैफर नहीं करती है कि दी आए को तो समझ लो इसमें इस्टेट गर्रमेंट का भी कई-ना-कई हाथ जरूब है उन्हाइए तो उनको विडियाई को रैफर करना काई है कि अ तक यह मालुक पढ़ाया कि इसमें हाथ किसका है इसलिए इस घटना को हमारी पा कि कोई चूप नहीं बैठेगी यहां हमारा यूनित भी कोई चूप नहीं बैठेगा इससे गॉर्मेंट पर पूरा दबाद बनाएगा कि आप जबी नहीं नहीं दे सकते हैं तो कि दरशल तमिलाडू में तीन बाइक पर सवार हत्यारों ने पांच जुलाई की शाम पेरामबूर में आमस्ट्रॉंग के घर के पास चाकूओं से गोद कर उनकी हत्या कर दी थी और वारदात को अंजाम देने के बाद मौके सिफ फरार हो गए आपको बता दें कि के आमस्ट् करताओं के उगर प्रदरशन को देख मायवती ने तमिलाडू के बस्पा कारेकरताओं से शांती बनाय रखनी की अपील की और अगले ही दिन वो चन्ने पहुंच गई चन्ने पहुंच मायवती ने अपने तमिलाडू के कारेकरताओं से कहा कि बस्पा के लोग कानून अपन में नहीं लेना है कानून विवस्ता का पालन करते हुए आपको ये बताना है कि जो भीकल सेक्षन के लोग है वो कानून को कभी अपने हाथ में लेते हैं कानून विवस्ता का पालन करते हुए कानून का जो शांती विवस्ता के साथ कानून विवस्ता सरकार इधर उसको सब्स पार्टी का ठीया, कि स्टेट में कानून विबस्ता सही हो और हम पने और प्रेजिदेंट गुंहाई के लिए पार्टी के लोग कानून को हं लेए लेंगे शाल्ति विबस्ता के साथ आप अपनी बात स्टेट गौर्रमने के सामने रखे और मीडिया के माध्यम से इससे गोवर्मेंट को या के मुख्य मल्क्री को मैं ये कहते हूँ कि ये भी आपका इस घटना में आपका हाथ नहीं है तो फिर आप इस मामले को CDI को जरूर रैफर करें ऐसा मेरा उनको कहनगा है इसके लावा बस्पा चीफ ने कहा कि आम्स्ट्रॉंग की हत्या के बाद पूरे राज्ज में दलितों के बीच भय पैदा हो गया है लोग ये सोच रहे हैं कि जब प्रदेश अध्यक्षी सुरक्षित नहीं है तो उनकी तो बात ही छोड़ दीजे इसके आगे उन्होंने सब्सक्राइब करेंचेवeszाईखाई शार्प वेपन्स हैब बिन यूज़ बिरो रिपोर्ट यूपीता